राजधानी दिल्ली में दो दिन की हल्की सी राहत के बाद आज Diwali के दिन प्रदूषण बहुत खराब स्थिति में पहुंच गया है। सुबह आनंद विहार इलाके में धुंध की चादर छाई हुई है। सीपीसीबी के अनुसार आनंद विहार का वायु गुणवत्ता सूचकांक 418 है, जो गंभीर श्रेणी में है। दिल्ली में अक्षरधाम मंदिर के पास के इलाके में वायु गुणवत्ता बहुत खराब श्रेणी में है। 24 घंटे के भीतर इसमें उनतालीस अंकों का इजाफा देखने को मिला। आईआईटीएम पुणे के डिसीजन सपोर्ट सिस्टम के मुताबिक बुधवार को भी दिल्ली के वायु प्रदूषण में सबसे अधिक करीब 17 प्रतिशत तक हिस्सेदारी वाहनों के धुएं की ही रही। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन अर्ली वार्निंग सिस्टम का पूर्वानुमान है कि पटाखे जलने एवं पराली का धुआं बढ़ने पर बृहस्पतिवार एक्यूआई के गंभीर श्रेणी में चले जाने की भी संभावना है। कहने का मतलब यह कि Diwali पर आतिशबाजी होने पर एक्यूआई 400 पार हो सकता है। इस दौरान हवा की दिशा उत्तर पश्चिमी रहेगी, जबकि इसकी रफ्तार काफी कम होगी। बुधवार को इस सीजन में पहली बार ऐसा हुआ कि जब एक ही दिन में पराली जलाने के मामले 500 का आंकड़ा पार कर गए। हालांकि दिल्ली के प्रदूषण में पराली के धुएं की हिस्सेदारी लगभग 4 प्रतिशत तक ही रही, लेकिन आने वाले दिनों में इसमें इजाफा होते जाने के आसार हैं। इस बार Diwali के आठ सालों में सबसे ज्यादा प्रदूषित रहने के आसार हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण पराली जलाने के मामलों में आ रही तेजी है। इसके अलावा मौसम के कारकों से इस बात के साफ आसार दिख रहे हैं कि Diwali पर दिल्ली का एक्यूआई 400 पार हो सकता है। रोज के प्रदूषण की बात करें तो गाड़ियों से होने वाले प्रदूषण की हिस्सेदारी करीब 50 प्रतिशत तक रही है। इसके बाद रेजिडेंशियल बर्निंग की 13 प्रतिशत, इंडस्ट्री Pollution की 11 प्रतिशत और कंस्ट्रक्शन सेक्टर की 7 प्रतिशत हिस्सेदारी रही है। सबसे अधिक कंजेशन साउथ और वेस्ट दिल्ली में रहा। राजधानी में अब तक पराली के धुएं का गुबार नहीं दिखा है। सीएसए की रिपोर्ट के अनुसार इसका साफ मतलब यह है कि राजधानी में प्रदूषण को कम करने के लिए जमीनी स्तर पर काफी काम करने की जरूरत है। खास तौर पर गाड़ियों से होने वाले प्रदूषण को कम करना लाजमी है। सीएसए की अनुमिता राय चौधरी ने बताया कि आमतौर पर हर साल राजधानी में पराली की हिस्सेदारी की वजह से प्रदूषण बढ़ता है। पहली फेज में पराली सबसे बड़ी वजह बनकर उभरती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। हवा खराब से बेहद खराब स्तर पर पहुंची है और पराली की हिस्सेदारी अब तक ज्यादातर दिनों में महज एक से तीन प्रतिशत तक ही रही है। महज दो दिन यह आठ से सोलह प्रतिशत तक पहुंची है। इससे पता चल रहा है कि राजधानी अब भी स्थानीय वजहों से काफी प्रदूषित है।
इस साल सर्दियों के इस पहले फेज में खराब और बेहद खराब दिनों की संख्या बढ़ी है, वहीं अच्छे दिनों की संख्या कम हुई है। इस दौरान 11 दिन हवा बेहद खराब स्तर पर रही। यह बीते तीन सालों में सबसे अधिक है। प्री दिवाली सीजन में 16 दिन खराब और बेहद खराब रहे हैं। वहीं 2022 व 2023 में ऐसे दिनों की संख्या 13 से अधिक नहीं हुई थी। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।